नमस्कार। जानेंगे इस कारोबारी सप्ताह नॉन agri commodities यानी बेस मेटल्स, बुलियन और एनर्जी कॉम्प्लेक्स में क्या रुझान देखने मिलेगा। शुरुआत gold और silver से ही करते हैं। हमने काफ़ी बड़ी गिरावट देखी है, खास करके चांदी में। पिछले हफ्ते और उसके भी पहले हमने काफ़ी समय से डिस्कस किया था कि जो शॉर्ट टर्म व्यू है वो नेगेटिव लग रहा है gold और silver दोनों में ही। gold में जिस तरह से हमने बात की थी कि बावन हज़ार के ऊपर जब तक प्राइसेस नहीं जाती तब तक सेल ऑन रैलीज कर सकते हैं और पचास हज़ार तक के लेवल भी हमें देखने मिलेंगे। तो हमने 49,900 के नीचे की क्लोजिंग आते हुए देखी है। वहीं स्पॉट gold में भी 1820 डॉलर का जो लक्ष्य था वो हासिल होता हुआ दिखा है। तो डॉलर इंडेक्स में जो तेज़ी है, यानी अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में जहां डॉलर तेज़ी के साथ लगभग 20 साल की ऊंचाई के ऊपर ट्रेड कर पा रहा है 104.70 के आसपास, तो उसके चलते हमने देखा कि gold और silver में दबाव देखने मिला। silver में भी हमने देखा कि करीबन 20 महीनों की जो स्तर है, जो सपोर्ट था, उसके निचले स्तर पे प्राइजेस ने ट्रेड किया। इनफैक्ट 21 डॉलर का जो स्पॉट silver में सपोर्ट था वो ब्रेक होता हुआ दिखा। हालांकि जो हफ्ते की क्लोजिंग आई है वो 21 डॉलर के ऊपर आई है, लेकिन हमने करीबन 20.75 डॉलर्स के आसपास की एक लो भी बनते हुए देखा है और डोमेस्टिक markets में हमने 48,200 का एक स्तर जो है वो छूता हुआ देखा है। वहीं gold में भी अगर मैं अभी बात करूं आने वाले दिनों में ऐसा लगता है कि जो मंदी का दौर है वो जारी रहेगा। इमीडिएट तौर पर 1860 डॉलर का एक रेजिस्टेंस बना हुआ है जो भारतीय बाज़ारों में कहीं ना कहीं इक्यावन हज़ार से इक्यावन हज़ार दो सौ के बीच है। जब तक इस लेवल के नीचे दाम रहेंगे तब तक सेल ऑन रैलीज़ का एक व्यू लेके चलना चाहिए, यानी उछाल आता भी है तो हो सकता है कि हम पचास हज़ार पाँच सौ से छः सौ तक का देखें और उसके बाद दोबारा करीबन उनचालीस हज़ार की जो एक लेवल है या 49,000 का एक लेवल है वो हमें आता हुआ दिखेगा। वहीं पर चांदी में सत्तावन हज़ार आठ सौ का जो स्तर है ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। अगर वो टूट जाता है तो हम छप्पन हज़ार तक का भी एक फॉल देख पाएंगे। इमीडिएट तौर पर बासठ हज़ार पाँच सौ का एक मेजर रेजिस्टेंस है, अगर उछाल आता है तो मुझे लगता नहीं है इमीडिएट तौर पर ये लेवल निकलेगा। हो सकता है कि साठ हज़ार से साठ हज़ार पाँच सौ तक का एक रिलीफ रैली हमें देखने मिले, लेकिन वहाँ से दोबारा बिकवाली की जा सकती है। अगर सत्तावन हज़ार आठ सौ टूट जाता है तो लगभग छप्पन हज़ार का, जैसे हमने अभी डिस्कस किया लेवल, जो नेक्स्ट सपोर्ट है वो दिखाई दे सकता है। वहीं पर अगर मैं जो बेस मेटल्स है उसकी बात करूँ तो वहाँ पर भी चौतरफा बिकवाली देखी गई है। 740 का जो कॉपर में लक्ष्य था वो हासिल होता हुआ दिखा, वहाँ से हमने एक उछाल आते भी देखा था करीबन सात सौ तिरसठ के करीब, लेकिन वो टिक नहीं पाया और दोबारा 740 या 738 तक के भी लोज देखे गए। हालांकि हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन एक शार्प रिकवरी या एक शॉर्ट कवरिंग मूव देखा गया, जहां पर सात सौ बावन के ऊपर की क्लोजिंग हमने देखी है। ऐसा लगता है शॉर्ट टर्म बेसिस कॉपर में 735 से 40 के करीब अब जो सपोर्ट है वो होल्ड किया जा सकेगा और एक रिकवरी हमें 770 और उसके बाद सात सौ बयासी तक भी देखने मिल सकती है। तो शॉर्ट टर्म बेसिस बाइंग की सलाह मैं देना चाहूँगा कॉपर में। वहीं जिंक में भी हमने काफ़ी भारी गिरावट देखी, जहां पर 300 के करीब प्राइजेस चली गई। हालांकि जो क्लोज़ है हफ्ते का वो 308 के करीब दिया गया है। जो वॉलेटिलिटी है यानी जो उठापटक है वो बहुत ज़्यादा है। एक दिन में करीबन सात से आठ रुपए की उठापटक हम जिंक में देख रहे हैं, वहीं पर कॉपर में पंद्रह से अठारह रुपए की हम वॉलेटिलिटी देख पा रहे हैं। तो जो भी सौदा करें वो स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ कीजिए। अगर 300 के नीचे दाम चले जाते हैं जिंक में तो पॉसिबल है कि दो सौ बयानवे तक भी प्राइजेस स्लिप हो जाएंगी, लेकिन फ़िलहाल ऐसा लगता है जिंक में भी एक स्थिरता देखने मिलेगी, जहां पर लोअर साइड 301 से 302 और अपसाइड में करीबन 314 से 15 तक के लेवल देखने मिल सकते हैं। फ़िलहाल जिंक में एक रिकवरी की उम्मीद दिखाई दे रही है। वहीं पर बेस मेटल्स में अगर एल्यूमिनियम की बात की जाए तो 230 के नीचे के स्तर देखे गए थे, लेकिन वहाँ से एक रिकवरी देखी गई है। ऐसा लगता है कि 230 का स्तर होल्ड कर लिया जाएगा और अपसाइड में 239 का एक पहला लक्ष्य होगा जहां तक प्राइसेस रिकवर कर पाएंगे और हो सकता है 243 यानी दो सौ तिरालीस तक के लेवल भी आगे देखने मिले। तो बेस मेटल्स कॉम्प्लेक्स में एज ऑफ नाउ जो निचले स्तर हैं वहाँ पर ख़रीदारी करके चला जा सकता है, जब तक कॉपर में सात सौ चालीस का स्तर और जिंक में करीबन 300 का और एल्यूमिनियम में 230 का स्तर होल्ड कर पा रहा है। वहीं पर अगर एनर्जी कॉम्प्लेक्स की बात करें तो शानदार तेज़ी हमने crude में देखी और हफ्ते के जो सबसे ऊंचा लेवल है 8500 के ऊपर के स्तर के आसपास हमने क्लोजिंग आते हुए देखी है। यहाँ पर जो यूरोप में रशियन crude oil को या कच्चे तेल में जो बैन लगाने की बात है उसको लेकर जो एक अनिश्चितता बनी हुई है या इनडिसीजन है, वहाँ पर हमने देखा कि कच्चे तेल ने गेन किया है और अगर वहाँ पर बैन नहीं लगता तो हो सकता है कि जो एक you know जो सप्लाई है उतने हद तक कम नहीं हो जितना होना चाहिए। इसलिए इन स्तरों पे आ, मैं कहूँगा कि फ़िलहाल बाइंग अवॉइड की जा सकती है। हालांकि 8100 से 8000 के करीब अगर प्राइसेस मिलें यानी गिरावट देखी जाए तो वहाँ पर दोबारा बाइंग की जा सकती है। तो ओवरऑल ट्रेंड तेज़ी का है, लेकिन इन स्तरों पे फ़िलहाल मैं बाइंग की सलाह नहीं देना चाहूँगा। डिप पे बाइंग ज़रूर की जा सकती है। अगला जो बड़ा लक्ष्य होगा वो 8850 से 8900 का लेके चला जा सकता है।
नेचुरल गैस में हमने काफ़ी बड़ा मूव देखा है, जहां पर 500 के करीब के लोज बनते हुए देखे, वहीं उसी हफ्ते में करीबन 613 से 614 के हाइज भी बनते हुए देखे। तो काफ़ी मूवमेंट यहाँ पर देखने मिली है। ऐसा लगता है कि इमीडिएट तौर पर 630 का एक रेजिस्टेंस बना हुआ है, अगर उसके ऊपर दाम नहीं जाते तो यहाँ से और ज़्यादा बढ़त देखने नहीं मिले। हालांकि जो क्लोजिंग है वो 585 के करीब की है, तो शुरुआती दौर में हमें तेज़ी ज़रूर देखने मिल सकती है, लेकिन 630 अगर नहीं निकाल पाता तो वहाँ से दोबारा 565 और 545 तक के स्तर हमें देखने मिल सकते हैं। तो ओवरऑल एक मिला जुला सा कारोबार हमें नेचुरल गैस में देखने मिलेगा, जहां पर पहले हमें तेज़ी के आसार देखने मिल सकते हैं, लेकिन अपसाइड जो होगा मेरे हिसाब से लिमिटेड होने की पॉसिबिलिटी बनी हुई है। तो अगर मैं समराइज़ करूं तो ऐसा लगता है कि gold और सिल्वर में अब भी जो एक करेक्शन का दौर है वो जारी रहेगा। बेस मेटल्स में रिकवरी के पूरे चांसेस बने हुए हैं, जबकि एनर्जी कॉम्प्लेक्स में कच्चे तेल में शार्प डिप होती है जब भी तीन से चार फीसदी की, तब बाइंग कर सकते हैं। और नेचुरल गैस में फ़िलहाल 630 के ऊपर जब तक डेली क्लोज नहीं आता तब तक सेल ऑन रैलीज यानी उछाल पे बिकवाली करके चला जा सकता है। तो ये था एक जायज़ा कि आने वाले कुछ दिनों में जो मेजर नॉन agri commodities हैं वहाँ पर क्या रुझान देखने मिलेगा। धन्यवाद।